Hi Friends, देखिए इसे बनाने के लिए मैंने वर्धमान का नॉर्मल साइज़ का ऊन लिया है और ये दस नंबर की सिलाई है। हमें देखिए सिंगल धागे से इसमें फंदे डालने हैं, तो इतना बड़ा धागा हम इस साइड में कर लेंगे। देखिए हम ऐसे सिलाई को डबल करके इसमें फंदे बनाएंगे। ऐसे हमें फंदे बनाना है। देखिए पहला फंदा ढीला रहता है तो आप इसे पकड़े रहिए। ये फंदा हो गया, दो, तीन। देखिए इस तरह से हमें इसमें पचास फंदे डालने हैं। देखिए मैंने इसमें पचास फंदे डाल लिए हैं। देखिए ये वाली एक सिलाई हमें इसमें से ऐसे निकाल लेना है। अब देखिए ये फंदे ऐसे ढीले हो गए। मैं आपको इसे गिन के बता देती हूँ। देखिए ऐसे मैं दो दो फंदा गिनूँगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। तो पच्चीस का डबल यहाँ पे पचास हो गया। अब देखिए जो डिज़ाइन हम इसमें बनाने वाले हैं वो सिर्फ चार लाइन का डिज़ाइन है। तो ये इसकी पहली लाइन है। देखिए पहली लाइन हमें सीधी बनाना है। देखिए ऐसे हम सीधा बुनेंगे। इस तरह से हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, एक लाइन हमने बना लिया है। अब देखिए यहाँ पे हमें छः फंदे का बॉर्डर इस साइड में रखना है और छः फंदे का बॉर्डर इस साइड में रखना है। तो मैं देखिए ऐसे यहाँ पे पिन लगा लेती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यहाँ पे हम पिन लगाएंगे। फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब यहाँ पे भी हम ऐसे पिन लगा लेंगे। ये दोनों साइड का बॉर्डर हो गया। अब इसे हम पलट लेंगे। एक लाइन हमने बनाया है, ये इसकी दूसरी लाइन है। देखिए ये छः फंदे हमें सीधे बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदा हमने सीधा बना लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें डिज़ाइन स्टार्ट करना है। तो धागा हम आगे की साइड में करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे।
फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब इसी दो फंदे को हमें रिपीट करना है। धागा आगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा ऐसे सीधा, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो फ्रेंड्स इसी तरह से एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बनाते हुए हमें यहाँ देखिए इस पिन तक बनाना है। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक हमने बना लिया है। हम यहाँ पे पिन के पास आ गए हैं। देखिए ये लास्ट वाला फंदा यहाँ पे सीधा आएगा। देखिए ये उल्टा है, ये सीधा, फिर इसे हमने उल्टा बनाया है धागा पीछे करके। अब इसे हम सीधा बना लेंगे। तो इस तरह से ये लास्ट वाला फंदा यहाँ पे सीधा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दूसरी लाइन हमें सिर्फ यहाँ से यहाँ तक बनाना है। ये जो बॉर्डर के छः फंदे हैं इसे हमें नहीं बुनना है, इसे हम छोड़ देंगे और इसे हम ऐसे पलट लेंगे। यहीं पे दो लाइन हमने बना लिया है। अब यह इसकी तीसरी लाइन है। तो तीसरी लाइन में देखिए हमें सीधे फंदे के ऊपर सीधा और उल्टे फंदे के ऊपर उल्टा बनाना है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला फंदा उल्टा दिख रहा है, तो इसे हम उल्टा बना लेंगे। जो फंदा जैसा दिख रहा है हमें उसी तरह से बनाना है। देखिए ये उल्टा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे। अब ये सीधा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे। धागा पीछे करके ऐसे हमें सीधा बना लेना है। फिर धागा आगे, ये उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करके सीधा फंदा सीधा बनाएंगे, उल्टा फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, ये सीधा फंदा सीधा। इस तरह से हमें देखिए यहाँ से यहाँ तक डिज़ाइन को रिपीट करना है, सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बनाते हुए। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, यहाँ से यहाँ तक हमने डिज़ाइन को रिपीट करते हुए बना लिया है। अब देखिए यहाँ पे ये जो छः फंदे हैं अब इसे भी हमें छोड़ देने हैं। जैसे हमने अभी यहाँ पे छोड़ा था छः फंदों को, उसी तरह से हम यहाँ पे भी छोड़ देंगे। ये इसकी तीसरी लाइन है। अब इसे हम यहीं पे ऐसे पलट लेंगे। अब हमें इसकी चौथी लाइन बनानी है और देखिए उसी तरह से हमें बनाना है, सीधे फंदे के ऊपर सीधा और उल्टे फंदे के ऊपर उल्टा। देखिए ये फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे। फ्रेंड्स ये इसकी चौथी लाइन है।
देखिए ये फंदा हमने उल्टा बना लिया है, धागा पीछे करके ये सीधा फंदा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा आगे, ये उल्टा फंदा उल्टा बनाना है, धागा पीछे, सीधा फंदा सीधा। तो इस तरह से हमें देखिए यहाँ से यहाँ तक डिज़ाइन को रिपीट करना है। देखिए फ्रेंड्स मेरी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक मैंने डिज़ाइन को रिपीट करते हुए बना लिया है। हम यहाँ पे देखिए लास्ट में आ गए हैं। फ्रेंड्स ये इसकी चौथी लाइन है और चौथी लाइन में हमें ये छः फंदे भी बना लेने हैं। बॉर्डर के छः फंदे हमें सीधे बना लेने हैं। देखिए एक बार हमने इस साइड में नहीं बुना था छः फंदा और एक बार हमने इस साइड में नहीं बुना था छः फंदा, ठीक है। उसके बाद हमें इस चौथी लाइन में इन छः फंदों को बनाना है। देखिए ये छः फंदे हमने बना लिए। तो इस तरह से डिज़ाइन की चार लाइनें हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब इसे हम पलट लेंगे। अब हमें देखिए फिर से डिज़ाइन की पहली लाइन से यहाँ पे शुरू करना है। जैसे हमने डिज़ाइन की ये पहली लाइन बनाई थी, सारे फंदे हमने सीधे बनाए थे पूरी लाइन में, तो हमें उसी लाइन को यहाँ पे रिपीट करना है। ये डिज़ाइन की पहली लाइन है। देखिए ये छह फंदे हमने बना लिए। अब ये जो हम डिज़ाइन बना रहे थे इसे भी हमें देखिए सारे फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए धागा पीछे के साइड में है, ऐसे हम सीधा बुनते जाएंगे। देखिए इस तरह से हम ये पूरी लाइन सीधी बना के कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने बना लिया है। अब देखिए ये जो छः फंदे हैं इसे भी हमें बना लेने हैं। ये डिज़ाइन की पहली लाइन है तो इसमें हमें ये वाले छः फंदे भी सीधे बनाने हैं, क्योंकि हमें ये पूरी लाइन सीधी बनानी है। जैसे हमने इसकी पहली लाइन में बनाया था उसी तरह से हमें बनाना था इसे भी। तो इस तरह से ये लाइन हमारी कंप्लीट हो गई। देखिए एक लाइन हो गई। अब इसे हम पलट लेंगे। अब हमें डिज़ाइन की दूसरी लाइन बनानी है। तो फ्रेंड्स हमें यहाँ पे देखिए ये ध्यान देना है, जब हम ये पैटर्न कंप्लीट कर लेंगे, देखिए ये सीधा दिख रहा है, ये उल्टा है, ये सीधा है, तो उसके बाद जब हम इसकी नेक्स्ट वाली डिज़ाइन बनाएंगे तो ये जो सीधा फंदा दिख रहा है इसके ऊपर हमें उल्टा बनाना है, और जो ये उल्टा फंदा दिख रहा है इसके ऊपर हमें सीधा बनाना है। जैसे देखिए पहले हमें ये छः फंदा सीधा बना लेना है बॉर्डर का।
देखिए ये छः फंदा हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये फंदे इस तरह से दिख रहे हैं। देखिए ये वाला जो सीधा फंदा है ये वाला है और ये उल्टा है, तो इसे हमें सीधा बनाना है और इसे हमें उल्टा बनाना है। देखिए इसे हम ऐसे सीधा बना लेंगे और ये यहाँ पे सीधा था तो इसे हमें उल्टा बना लेना है। धागा आगे करके उल्टा। अब इसी दो फंदे को हम रिपीट करेंगे। देखिए ये पहले हमने उल्टा बनाया था तो इसे हम सीधा बना लेंगे और इसे हमने पहले सीधा बनाया था तो इस लाइन में हम इसे उल्टा बना लेंगे। ये सीधा और ये उल्टा। तो इस तरह से एक फंदा ऐसे सीधा एक उल्टा बनाते हुए हम देखिए यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है। यहाँ से यहाँ तक हमने एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बनाते हुए बना लिया है। देखिए यहाँ पे ये जो लास्ट वाला फंदा है यहाँ पे उल्टा आया है क्योंकि हमने यहाँ पे इसे सीधा बनाया था तो यहाँ पे ये उल्टा आएगा। देखिए ये सीधा फंदा, फिर ये उल्टा है, फिर ये सीधा, फिर ये उल्टा। अब देखिए ये इसकी दूसरी लाइन है तो हमें यहाँ पे फिर से ये जो छः फंदे हैं छोड़ के इसे यहीं पे पलट लेना है। दूसरी लाइन में हमें इसी तरह से करना है। अब देखिए यहाँ पे अब हमें उल्टे फंदे के ऊपर उल्टा और सीधे फंदे के ऊपर सीधा बनाना है। देखिए ये पहला फंदा यहाँ पे सीधा दिख रहा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे। फ्रेंड्स ये इसकी तीसरी लाइन है डिज़ाइन की। देखिए ये सीधा, फिर धागा आगे करके ये उल्टा फंदा है तो उल्टा बना लेंगे, फिर धागा पीछे, ये सीधा फंदा है, सीधा, धागा आगे, ये उल्टा है तो इसे उल्टा। देखिए इस तरह से हम डिज़ाइन को रिपीट करते हुए यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे। और ये तीसरी लाइन है तो हमें ये छः फंदे इस लाइन में भी नहीं बनाने हैं। दूसरी लाइन में और तीसरी लाइन में हमें ये छः फंदे छोड़ते हुए यहीं पे पलट लेना है। ठीक है, तो मैं यहाँ से पहले यहाँ तक इसे बना लेती हूँ। देखिए मेरी ये लाइन हो गई, यहाँ से यहाँ तक मैंने डिज़ाइन को रिपीट कर लिया है। अब यहाँ पे ये छः फंदे हम छोड़ के इसे यहीं पे पलट लेंगे। इसकी तीसरी लाइन हमें इसी तरह से बनाना है। अब ये इसकी चौथी लाइन पे हम आ गए, तो इस लाइन में हमें यहाँ से यहाँ तक पूरी लाइन बनानी है। यहाँ से यहाँ तक हम डिज़ाइन के ऊपर डिज़ाइन रिपीट करते जाएंगे, यानी कि सीधे फंदे के ऊपर सीधा और उल्टे फंदे के ऊपर उल्टा रिपीट करते जाएंगे। ये सीधा फंदा है तो सीधा बनाएंगे और ये उल्टा फंदा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे। फिर ये सीधा फंदा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे, फिर ये उल्टा फंदा है तो इसे हम उल्टा बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ से यहाँ तक हम डिज़ाइन को रिपीट कर लेते हैं। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक हमने डिज़ाइन को रिपीट करते हुए बना लिया है। अब यहाँ पे ये छः फंदे भी हमें इस लाइन में बना लेने हैं। फ्रेंड्स, ये इसकी चौथी लाइन है और चौथी लाइन में हमें ये छः फंदे ऐसे सीधे बना लेने हैं। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे टोटल आठ लाइनें बनाई हैं। चार देखिए यहाँ पे ये वाली जो डिज़ाइन बनी है, उसके बाद चार ये वाली डिज़ाइन। देखिए आप इसे चाहे चार लाइन की डिज़ाइन कहिए या फिर आठ लाइन की डिज़ाइन कहिए, क्योंकि हमें इसी इतनी डिज़ाइन को रिपीट करते जाना है। ये सीधे फंदे, अब इसके ऊपर हमने उल्टे फंदे बना लिए हैं। अब हमें देखिए इसकी पहली लाइन से फिर से शुरू करना है। तो इसकी पहली लाइन हमें पूरी लाइन सीधी बनानी है, तो ये वाले फंदे भी हमें बना लेने हैं। उसके बाद फिर से हमें यहाँ पे फंदों को बदल देना है, मतलब सीधे के ऊपर उल्टा बना लेना है और उल्टे के ऊपर सीधा। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा और बना के बता देती हूँ। ये इसकी पहली लाइन है, तो हमें देखिए पूरे फंदे ऐसे सीधे बनाते जाने हैं लास्ट तक। देखिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ तक बनाएंगे। ये वाले फंदे भी हम इसमें बना लेंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, हमने यहाँ से यहाँ तक के सारे फंदे सीधे बना लिए हैं। ये इसकी पहली लाइन हो गई। अब इसे हम पलट लेंगे। अब हमें इसकी दूसरी लाइन बनानी है, तो ये छः फंदे तो हमें सीधे बनाने हैं। देखिए ये छः फंदे हमने सीधे बना लिए हैं। अब यहाँ पे हमें फिर से ये वाली डिज़ाइन को रिपीट करना है। तो यहाँ पे देखिए ये सीधा फिर ये उल्टा, तो इस लाइन में हम फिर से सीधे के ऊपर उल्टा बनाएंगे और उल्टे के ऊपर सीधा। देखिए यहाँ पे ये सीधा है तो इसे हमें देखिए उल्टा बनाना है। धागा हम आगे की साइड में करेंगे और ये पहला फंदा डिज़ाइन का उल्टा बना लेंगे। फिर धागा पीछे करके इसे हम ऐसे सीधा बना लेंगे। देखिए ये सीधा था पहले, तो इसे हम उल्टा बना लेंगे। फिर ये उल्टा, देखिए इस तरह से हमें बनाते हुए जाना है, उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा। अब ये फिर से हम उल्टा बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अब इसी इतनी डिज़ाइन को हम रिपीट करते जाएंगे, इतनी पैटर्न को चार लाइन ये वाली और समझ लीजिए ये चार लाइन ये वाली, तो टोटल यहाँ पे इसी आठ लाइन को हम ऐसे रिपीट करते जाएंगे और इसकी लंबाई हम कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स डिज़ाइन को रिपीट करते हुए हमें इसे जितना बड़ा बनाना था हमने बना लिया है।
देखिए ये वाली जो लाइन है, ये जो उल्टी वाली लाइन यहाँ पे दिख रही है, मैं इसे गिन के बता देती हूँ। देखिए ये जो नीचे है इसे लेकर के देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस लाइनें यहाँ पे देखिए ये वाली दिख रही हैं। और ये देखिए ये इसकी राइट साइड है सीधी तरफ और ये इसकी रॉन्ग साइड है उल्टी तरफ। देखिए मैं इसमें ऐसे पिन लगा लेती हूँ। ये इसकी राइट साइड है। अब देखिए इसे पूरा बनाने के बाद हमें इसके फंदे बंद करने हैं। हमें राइट साइड से फंदों को बंद करना है। देखिए पहले हम ऐसे दो का एक कर देंगे, यानी कि दो फंदे में हम सिलाई करके ऐसे एक साथ सीधा बना लेंगे। अब ये वाला जो फंदा है हम इस सिलाई पे वापस करेंगे और फिर से हम ऐसे दो का एक करेंगे। ये देखिए ऐसे दोनों फंदे में हम सिलाई करके ऐसे सीधा बना लेंगे। फिर ये वाला फंदा इस पे करके ऐसे हम दो का एक कर देंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पे फंदा बंद होते हुए जा रहा है। तो सारे फंदे हम इसी तरह से बंद कर लेंगे। देखिए मैंने इसके सारे फंदे बंद कर लिए हैं। अब देखिए इतना बड़ा धागा हम छोड़ के इसे कट कर लेंगे। इसी धागे से हम इसकी सिलाई कर लेंगे। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। देखिए ये इसकी रॉन्ग साइड है और ये इसकी राइट साइड है सीधी तरफ। तो इसे देखिए हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये वाला जो बॉर्डर है इसमें हमें ऐसे मिलाना है। ऐसे मिला के हम इस साइड में और इस साइड में इसकी सिलाई करेंगे। देखिए ये इस तरह से है और ये इसकी राइट साइड है। तो इसे हम ऐसे अंदर की तरफ करके ये दोनों बॉर्डर ऐसे मिलाएंगे।
देखिए हमें इस साइड की सिलाई इस तरह से कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी ये धागा है, तो इस धागे से हम इस साइड की सिलाई कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसकी सिलाई कर लिया है। अब इसे हम पलट लेंगे। ये इसकी राइट साइड है, तो इसे हम इसे पलट के इसकी सीधी तरफ कर लेंगे। देखिए बनने के बाद ये इस तरह से दिख रहा है और देखिए पहनने के बाद ये इस तरह से दिखेगा। फ्रेंड्स देखिए इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आई है और ये बहुत सुंदर लग रहा है और बनाने में भी ये बहुत आसान है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले Videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.